हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। आज इस वीडियो में मैं आपके सामने लेकर हाजिर हूं SSC phase 8 का आपका जो है कुछ पोस्टों के लिए ADDITIONAL RESULT जो है वो जारी कर दिया गया है। तो इस वीडियो में मैं आपको matriculation level, higher secondary level और ग्रेजुएट लेवल तीनों के जो लेटेस्ट नोटिस अभी अभी जारी हुए हैं उनके बारे में बताने वाला हूं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो लोग चैनल पर न्यू विजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जैसा कि इस नोटिस में आप देख सकते हैं, ये जो ये जो नोटिस है ये SSC phase 8 2020 selection post matriculation level, इसके अंदर जो है कुछ ADDITIONAL RESULT जो है आपको बताए गए हैं। मैं आपको इसमें कट ऑफ वगैरह बता देता हूँ। ये पहले आप सिलेक्टेड E V S, E W S के अंदर कोई भी कैंडिडेट सेलेक्ट नहीं हुआ। एस सी के अंदर 140, एस टी के अंदर 93, ओ बी सी के अंदर 115 और यू आर के अंदर 290 और टोटल जो है 638 कैंडिडेट का एडिशनल जो रिजल्ट है नंबर कैंडिडेट का शॉर्ट लिस्टेड किया गया है। तो वहीं उसकी कट ऑफ देख लेते हैं हम एक बार। ये आप अपने पोस्ट कोड चेक कर सकते हैं। ये जो 1 लिखा हुआ है ये एससी के लिए है, जो 2 लिखा हुआ है एसटी के लिए, 3 जो है ईएसएम और 0 जो है ईडब्ल्यूएस और 9 जो है यूआर के लिए। कट ऑफ आप देख सकते हैं। ये सभी जो हैं ये आपके कट ऑफ्स हैं और ये पार्ट बी में आपके मार्क्स और पार्ट ए में आपके मार्क्स दोनों दिए गए हैं। ये आपका था मैट्रिकुलेशन लेवल का। वहीं अब हम बात करते हैं हायर सेकेंडरी लेवल के नोटिस के बारे में। तो ये आप देख सकते हैं ये हायर सेकेंडरी का नोटिस है, ये भी phase 8 का ही है, 2020 का ही है। इसके अंदर जो टोटल कैंडिडेट पास आउट हुए हैं इसके अंदर हम देख सकते हैं टोटल कैंडिडेट 872 पास आउट किए गए हैं दोबारा ADDITIONAL RESULT के अंदर। और इसकी जो कट ऑफ है वो आप यहाँ से देख सकते हैं। ये आप देख सकते हैं हायर सेकेंडरी लेवल और ये आपके पोस्ट कोड्स हैं। और इसके अंदर जो कट ऑफ है आपकी वो ये रखी गई है पार्ट ए पार्ट बी के अंदर। आप अपना जो है ये रीज़न भी आप अपना एक बार इसमें चेक कर लीजिएगा, जैसे कि ये ई आर रीजन के अंदर है, रीज़न वाइज जो है इन्होंने निकाला है। तो आप अपना रीजन भी इसमें चेक कर लीजिएगा। अगर मैं ग्रेजुएट लेवल की बात करता हूँ तो ग्रेजुएट लेवल का जो है, ग्रेजुएट लेवल के लिए भी इन्होंने ADDITIONAL RESULT जो है वो जारी किया है। और इसके अंदर मैं आपको दिखा देता हूँ जो टोटल कैंडिडेट शॉर्टलिस्टेड किए गए हैं एडिशनल में 802 किए गए हैं। और इसके अंदर जो पोस्ट कोड है आपका वो सी आर रीजन और ई आर रीजन मिक्स कर दिए गए हैं। इसके अंदर आप कट ऑफ देख सकते हैं, इसके अंदर थोड़ी सी हाई कट ऑफ है, जैसे कि 109, 106, 86, ये सब आप देख सकते हैं। पार्ट ए में आपका ये स्कोर रहा है, पार्ट बी में आपका ये स्कोर रहा है और ये ग्रेजुएट लेवल का है। अगर आप इन सभी तीनों एडिशनल जो रिज़ल्ट आए हैं उनकी PDF चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे दिया है, आप वहां से जाकर इसको डाउनलोड इजीली कर सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। Thank you.